नमस्कार, स्वागत है फिर से आप सबों का Digital Dream FX में एक बार फिर से। और आज हम लेके आए हैं एक Animation वीडियोस जिसमें आपको साइकिल कैसे कैरेक्टर चलाएगा वो मैं दिखाऊंगा। और इसमें हम देखेंगे कि ये पहले से मेरा ये साइकिल ऑलरेडी हमने ये किया हुआ था, इसमें रिग किया हुआ है। सो प्रीवियस किसी वीडियो में मैंने इसके ऊपर बनाया भी है। तो ये ये हमारा जो साइकिल है और ये इसका मैंने वीडियो भी बनाया है। अगर आप इसको cycle rig करते हुए देखना चाहते हो तो आप वीडियो में जाके देख सकते हो। तीन पार्ट में मैंने इसको बनाया था। तो चलिए, हमने ये साइकिल फाइल को ओपन रखा है जो हमारा रिग्ड है, आप देख सकते हो ऑलरेडी एनिमेटेड है ये, ठीक है। तो हमने ये जो भी किया है, प्लस इसके हैंडल में भी आप देखोगे इसका हमने ये किया है रिग। तो हैंडल का हम जॉइंट को सेलेक्ट करते हैं। वैसे आप शिफ्ट जेड प्रेस करेंगे तो ये दिखेगा बोन। इसका मैंने कोई एक सो सो कंट्रोल नहीं बनाया, बट यहीं से ये कंट्रोल होगा इसका हैंडल का। इसका पोज मोड में सेलेक्ट करेंगे, देन आर वाई एक्सिस पे इसको घुमा के देखते हैं तो हम देख रहे हैं कि ये हैंडल हमारा, ये हैंडल भी इसका रोटेशन होता है। So are and Y axis पे लाइक दिस। तो ये हमारा साइकिल है और ये हमारा रिग्ड है जो प्रीवियस जैसा मैंने बताया कि मैंने वीडियो में बना दिया है इसका। तो आज हम देखेंगे इसमें कैरेक्टर जो भी, वो भी कैरेक्टर हमारा सेम Tutorial पार्ट ही था जिसका हमने कोबॉय का एक कैरेक्टर बनाया था, उसी को मैं इंपोर्ट करूंगा, देन इसको प्ले करते हुए दिखाऊंगा इसके ऊपर। तो मैं थोड़ा सा आइडिया देता हूँ कैसे इसको एनिमेट किया जाएगा। तो चलिए सबसे पहले हम शुरू करते हैं और एक नया कलेक्शन लेते हैं। कलेक्शन का नाम रखता हूँ मान लो कैरेक्टर। आप ऐसे ऑर्गेनाइज करके आप बनाओ ताकि आपका सब सेपरेट रहे, आपका हर एक ऑब्जेक्ट लेयर वाइज। इंपोर्ट करेंगे यहाँ पे पॉज मोड में, नॉर्मल मोड में जाएंगे, इंपोर्ट करेंगे यहाँ से, सॉरी नॉट इंपोर्ट, आप अपेंड कर लो बेटर होगा। तो अपेंड करेंगे कैरेक्टर को जो हमारा यहाँ पे रखा हुआ है कैरेक्टर, आई थिंक कॉबॉय करके हमने ये रिग्ड कैरेक्टर रखा हुआ है। इसे कलेक्शन में जाएंगे, देन हमें cartoon कैरेक्टर करके मैंने सेव किया है कलेक्शन, उसको अपेंड कर लेंगे। और आप यहाँ देख सकते हो कि आपका ये कैरेक्टर और साइकिल में काफ़ी डिफरेंस है, बहुत बिगेस्ट डिफरेंट है। तो मैं या तो साइकिल को मैं रिग ये करूँगा या कैरेक्टर को मैं छोटा करूँगा। तो कैरेक्टर का ऑलरेडी हमने ये बना हुआ है, हमारा ग्लोबल कंट्रोल है, इसको हम लोग छोटा करेंगे। तो आप पोज मोड में भी जाके इसको कर सकते हो, अदरवाइज़ आप नॉर्मल मोड में भी इसको छोटा कर सकते हो। तो आप इसको स्केल करो तो आप देखो ये कैरेक्टर आपका साइकिल के इतना बड़ा साइज करना है, लेकिन हमारा ये कैरेक्टर का जो ये लगने के वजह से इसका साइज़ में डिफरेंस हो रहा है। तो हम क्या करेंगे कि साइकिल को पकड़ेंगे और साइकिल को बड़ा कर लेंगे, क्योंकि साइकिल या दोनों में से कुछ एक आपको रखना पड़ेगा, दोनों का मेंटेन। तो ऑब्जेक्ट मोड में जाऊंगा, साइकिल का मेन इसे सेलेक्ट करो और एस प्रेस करके इसको स्केल करेंगे तो हमारा ये साइकिल साइज बढ़ा लेंगे। तो जो जितना साइकिल का साइज है शिफ्ट एफ प्रेस करो तो ऑलमोस्ट हम एस प्रेस करके साइकिल को इतना रखते हैं, समथिंग ऐसा। और कैरेक्टर को और साइकिल को सबसे पहले हमें एक साथ लिंक करना पड़ेगा कि जब यह साइकिल चले तो कैरेक्टर भी साथ में चलना चाहिए। तो इसके लिए हमें एक काम करना पड़ेगा कि ये जो कैरेक्टर का हमारा जो ग्लोबल कंट्रोल है लाइक ये, और इस साइकिल के साथ हम इसको दोनों को ज्वाइन जोड़ेंगे एक साथ, ताकि इसके साथ में चले, ये कैरी फॉरवर्ड हो। तो सबसे पहला काम ऑल सेलेक्टेड आर्मेचर, then आप शिफ्ट सेलेक्ट कर लो मेन इसका साइकिल कंट्रोल को, क्योंकि साइकिल यहाँ पे मास्टर होगा, साइकिल इसको कैरी करके लेके जाएगा। तो ये साइकिल का मेन कंट्रोल को सेलेक्ट करोगे जो ग्लोबल कंट्रोल है, देन कंट्रोल पी, और इसे हम लोग कर देते हैं offset object keep transform offset, keep transform कर देते हैं, सॉरी। तो आप देखोगे कि अब ये एक साथ में ये चलना चाहिए, तो आपका एक साथ तो ये चला, लेकिन इंडिपेंडेंट इंडिपेंडेंट हो करके ये अपने आप में इस कंट्रोल पे नहीं बल्कि ये अपना Animation यहाँ पे करेगा, मतलब लेग को अप डाउन करेगा इसको चलाने के लिए साइकिल को। तो चलिए आप सबसे पहले क्या करो, तो हम इसका सिलेक्शन करके पहले इस कैरेक्टर को बैठाएंगे यहाँ पे। तो कैरेक्टर का ग्लोबल कंट्रोल पकड़ लो और इसे आप लेके जाओ पोज मोड में। देन पोज मोड में सिलेक्शन करके आप इसको थ्री प्रेस करके जी प्रेस करके इसको यहाँ बैठा दो साइकिल पे, समथिंग यहाँ बैठेगा, ओके। और ये पोज में अब बनाना है हमें, पोज तो पहला पोज होगा, इसको साइड व्यू में आप इसका पोज बनाना शुरू करोगे, जी प्रेस करके एक पोज रहेगा इसका यहाँ पे, पैर यहाँ पे रखेगा, लाइक इसको रोटेशन करके थोड़ा सा आप इतना पे रखो इसको, जी प्रेस करो तो आप एक पोज बना लो इसका कि यहाँ यहाँ पे इसका पैर रहेंगे, या आप इसका पैर को यहाँ पे रख दो, इस पे पैर रखेगा करीब ऐसे, हम ऐसे सेट कर लेता हूँ मैं इसको इस टाइप से यहाँ पे रहेगा।
और ये साइकिल चलाएगा। और दूसरा लेग जो होगा इसका ऊपर होगा, तो इसका ये सेलेक्ट करेंगे और साइड में जाकर जी प्रेस करके इसको अप करो और इसको रखो यहाँ पे। तो आपका दो ये हो गया। प्लस ये जो हमने नी कंट्रोल बनाया था, जी प्रेस करेंगे और इसको थोड़ा सा पैर को फैला देंगे एक पोज में, जी प्रेस करके इसको इधर कर दो थोड़ा सा। सो ये हो गया। अब आपको ये साइकिल को पकड़वाना है इसको, तो आर प्रेस करके थोड़ा सा झुका के और कैरेक्टर का जी प्रेस करो, हैंड को लाओ यहाँ पे। पहले आप इस साइकिल को आप ऐसे पकड़ाओ इसको, ये हाथ से ये कवर करेगा। Okay, this selected, R press करके इसको आप रोटेशन करो कि हाथ को यूं पकड़ेगा। ओके, एंड एक को मैं पहले सेट कर देता हूँ जी प्रेस करके इधर से, एंड इसका आ, ऐसे यहाँ पकड़ेगा। ओके, और इसे आर प्रेस करके थोड़ा सा ऐसे रख लो, जी प्रेस करके एक प्रॉपर आप ऐसे बना लो, ये फिंगर से पकड़ेगा। ऑल सेलेक्टेड, एक बार आप इस सबको सेलेक्ट करके all selected, then R press करके आप इसको इस एंगल पे ले आओ, एंड आर प्रेस करके, हाँ ठीक है, ये थोड़ा सा इसको आर प्रेस करके आगे करो इतना पे, एंड एक एक करके आर आर आप कुछ ऐसे इसको पकड़वा दो कि हैंडल को ऐसे पकड़ा है, हाथ को ऐसे रखा है, और जी प्रेस करेंगे इसको तो एकदम प्रॉपर जैसा साइकिल को आपको पकड़वाना है ऐसे हैंडल को आर प्रेस करेंगे और जी प्रेस करके आप आराम से इसको आप इसको होल्ड करवा दो। ये हाथ को यूं होल्ड करके रखा है, तो एक हाथ को होल्ड किया है, इसको ऐसे प्रेस करो, अदर साइड का करेंगे तो क्या करेंगे, कंट्रोल सी बट हैंड के लिए इन सबको सेलेक्ट कर लो, इंक्लूडिंग ऑल फिंगर और इसे भी, एंड दिस वन आल्सो। इसको कंट्रोल सी करेंगे और कंट्रोल शिफ्ट वी करेंगे तो दूसरा वाला हाथ भी पकड़ लेगा दूसरे हैंडल को, सेम टू सेम। तो लगभग आप देख लो, आप अपने हिसाब से इसको सेट कर लो कि आप कितना इसको प्रॉपर सेट कर लिए हो। आर प्रेस करके थोड़ा सा यूं यूं ऐसे आप इसको भी पकड़ लो इसको यूँ हम लोग थोड़ा सा बैलेंस कर लेता हूँ मैं इसको आर प्रेस करके। तो ये आपको बस ये बैलेंस करने में जितना टाइम आप लेते हो ले लो और इसको प्रॉपर कर लो। चलो ये हो गया आपका दोनों है एंड का इवन पूरा सिलेक्शन हो गया। अगर आपको लगता है कि थोड़ा सा ये ये वाला पार्ट आर प्रेस करके थोड़ा सा और झुका हुआ रहेगा और ये हैंड को ऐसे रखेगा और यूँ करके बिल्कुल झुका के ऐसे चला रहा है, मतलब थोड़ा सा एक स्टाइल होगा साइकिल चलाने का इसका। तो ऐसा अगर हम लोग कर लेते हैं एक बार और ऑल सिलेक्शन करते हैं ए प्रेस करके और यहाँ पे आप इसको Animation करना शुरू करो। तो Animation के लिए अगर मैं कितना फ्रेम ले जाता हूँ वो डिपेंड करता है, लेकिन मैं आपको बस एक गेटिंग स्टार्टेड बता रहा हूँ इसका कि कैसे करना है आपको। तो ये पहला था, हम पहला पोज इसको बना लेते हैं यहाँ पे आई प्रेस करके, आ, ओके यहाँ पे कर लो आई प्रेस करके इसको लोकेशन एंड रोटेशन दे दो। तो आपका एक फिक्स हो जाता है यहाँ पे एक पोज, यहाँ पे पहला पोज। अब देखो, अब आपका अगर साइकिल चल रहा है तो साइकिल को अगर आपको चलाना है, जैसे आपको जो भी आप शॉर्ट जितना लंबा बनाना चाहते हो, अब ये पोज मोड में जाओ, सॉरी ऑब्जेक्ट मोड में जाओ, देन साइकिल का जो ग्लोबल कंट्रोल है उसको सेलेक्ट करो, ठीक है। तो पहले एक्चुअली हम इसको थोड़ा सा एक यहाँ देख लेते हैं कि आपका साइकिल चल रहा है तो पैडल भी चल रहा है, लेकिन हैंड लेग एक जगह पे फिक्स है। तो चलो पहला जहाँ पे इनिशियल है वहाँ पे फिर से पकड़ो इस कैरेक्टर को। अब तो सबसे पहले एक काम करता हूँ मैं, दिस सेलेक्टेड, आप इसको एनिमेट कर दो कि आपको इधर लेके जाना है, किधर भी है, अपने हिसाब से इसको एनिमेट कर दो। कि अगर मान लो कि मैं इसको 200 फ्रेम ही अगर मैं इसको एनिमेट करता हूँ तो पहला फ्रेम पे यहाँ है कैरेक्टर और यहाँ से आ, साइकिल का ग्लोबल कंट्रोल सेलेक्ट करेंगे साइकिल का, देन आई प्रेस करेंगे, इसको लोकेशन इसका ये कर देंगे, की फ्रेम कर देंगे पहला, और ये इतना फ्रेम तक आने तक ये कैरेक्टर यहाँ से यहाँ तक लेके जाएगा, यहाँ तक। तो आई प्रेस कर दो और आई प्रेस करके इसको अवेलेबल कर दो। तो अब देखोगे कि आप ये कैरेक्टर साइकिल तो चल रहा है, आपको स्लो दिखेगा इसमें, आप इसको ग्राफ मोड से बाहर निकल के देखोगे तो आपको एक स्पीड, इतना स्पीड दिख रहा है, लेकिन मुझे लग रहा है कि बहुत ही स्लो स्पीड में जा रहा है। ओके, तो स्लो स्पीड में है इसलिए क्योंकि इसका फ्रेम 200 फ्रेम तक है। 200 फ्रेम में इसको जाना चाहिए, लास्ट फ्रेम पे जाओ, कम से कम यहाँ जाना चाहिए। तो एक ख़ास स्पीड में लगेगा आपको, जहाँ भी आपको लगता है कि यहाँ तक जाएगा, आई प्रेस कर दो लेवल। तो अभी आपका ये इस एंगल से चलेगा। चलो ठीक है, एक हिसाब से अगर आप यहाँ से देखो तो कुछ ऐसा जा रहा है और साथ में पैडल भी चला रहा है, पैडल भी आगे आगे जा रहा है। ओके, सो इसको आप ऐसे देखोगे तो आपको ये ग्राफिक्स स्ट्रॉन्ग नहीं होने की वजह से क्या होता है कि आप इसको क्लीन नहीं देख पाते हो। ऐसे मैं देखता हूँ ये चल के जा रहा है और इसका लेग एक जगह पे हैंग्ड है। तो सबसे इम्पोर्टेंट है अब इसको एनिमेट करना। तो पहला फ्रेम पे जाओ, सबको अनहाइड कर लेता हूँ मैं और फिर हम लोग इसे काम करते हैं इसके ऊपर Animation का। तो सबसे पहले आप इसको आप इसे सेलेक्ट करो अगेन कैरेक्टर का बोन, तो ऑल सेलेक्टेड आप इसको थोड़ा सा आप सेट कर लो फिर से एक बार जी प्रेस करके। ये एक्चुअली यहाँ पे रहेगा, मान ले यहाँ पे रखेगा इसका लेग। आप जितना अच्छे से प्रॉपर इसको कर सकते हो आप इसको कर सकते हो। यहाँ पे रखा और ये भी है ठीक है अपने जगह पे ये होना चाहिए कुछ ऐसा। आर प्रेस करके यूं एंड जी प्रेस करके थोड़ा सा इस पे आएगा। तो इस टाइप से आपका कैरेक्टर का एक पोज है। फिर से ए प्रेस करेंगे और आई प्रेस करेंगे, अवेलेबल कर देंगे। तो चलो अब ये फिक्स हुआ। अब अब मान लो कि टेन फ्रेम पे जाता है, टेन फ्रेम पे जाने के बाद इसका यहाँ से ऊपर उठता है। तो आप टेन नहीं, आप इसको लेके चलो। अब असली खेल शुरू होता है कि एक लेग के लिए अगर हम फाइव फ्रेम को लेके जाते हैं तो ये इधर जा रहा है ना, आप देख सकते हो इधर जा रहा है, ठीक है। तो पहला फ्रेम पे यहाँ था, यहाँ पे आया फाइव फ्रेम पे। तो अब इन बिटवीन की भी हमें डालना पड़ेगा, लेकिन फ़िलहाल मैं इसको करता हूँ कि ये यहाँ पे लेग रखता है, यहाँ पे लेग लेके चला गया इस जगह पे। और एक काम इसमें फोन का एक मिस्टेक है, तो उस मिस्टेक होने की वजह से क्या हो रहा है कि ये भी साथ में मूवमेंट हो रहा है। एक बार मैं इसको एक बार अंडू करता हूँ, इसको थोड़ा सा मैंने एक काम करना पड़ेगा, इसके पोज मोड में जाओ और आप जल बोन पे चले जाओ, इनहेरिट रोटेशन इसको ऑफ कर दो। तो inherit rotation any how any how ये ऐसा ही रहेगा पेंडल। तो ये दोनों का बोन को हम सेलेक्ट कर करते हैं। ये मेरा रिगिंग में थोड़ा सा कहीं छूट गया था शायद, तो आप रिगिंग वाला ये में देखोगे तो आपको इसमें सही प्रॉपर मिलेगा। तो इस टाइप का हम लोग कर लेते हैं। तो चलो अब ऐसे ही हम इसे ये करेंगे। चलो तो ये हो गया, टैप प्रेस करेंगे और आ जाएंगे पोज मोड में। लाइक इस, इस इसे सेलेक्ट करके उसको छोड़ के हमें इसे सेलेक्ट करना है, बोन पोज मोड में जाएंगे और देन रखेंगे कि ये पहला फ्रेम से ये जब यहाँ गया पीछे की तरफ जा रहा है ना, तो मान लो कि फाइव फ्रेम पे गया, अब इसको रखो यहाँ पे और ऑटो की ऑन कर देता हूँ मैं। ऑटो की ऑन करके आई प्रेस करूँगा, अवेलेबल कर देता हूँ। अब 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 ऑटो ऑन रहने की वजह से आपको ऑटोमेटिक सब ऐड होता जाएगा की फ्रेम। तो देखो अब अगर तीन फ्रेम पे जाते हैं तो ये एक्चुअल में ये पीछे यहाँ रहना चाहिए इस जगह पे। यही थोड़ा सा आपको कंटिन्यू करके जाना पड़ेगा कुछ यूँ, और ऑटोमेटिक आपका की फ्रेम होते जा रहा है कि ये पीछे गया पैर, फिर आगे लाया, इस पे लाया और फिर इतना पे आया। कुछ ज़्यादा रोटेशन हो रहा है, लेकिन चलो ये ये तरीका है। इसको यूं लाओ और फिर ले जाओ, फिर ऊपर ले जाओ यहाँ पे। तो आप आप देखोगे कि ये इस टाइप से पैर को ऊपर उठा रहा है, फिर नीचे लाया। तो जितना भी आप इसको, ये थोड़ा सा फाइनल फास्ट हो रहा है तो वो उस हिसाब से हम बना लेते हैं और इस टाइप से हम लोग Animation करते जाएंगे। तो आप देख सकते हो इस टाइप का Animation आपका यहाँ पे आएगा। बीच में इसको थोड़ा सा जूम कर लो, जहाँ जहाँ पे आपको लाइक हो रहा है बीच बीच में, उस लाइकिंग में जाके आप इसको थोड़ा सा सेट करते जाओगे। यहाँ पे आया तो हमारा ये पोजीशन यहाँ रहेगा और यहाँ पे आया तो ठीक है, यहाँ आया तो ये लोकेशन यहाँ है। एक एक फ्रेम पे जाके हमें थोड़ा सा करना पड़ेगा ऐसा। ये होता है Animation.
ओके, तो ये सही आप लेफ्ट के लिए भी करोगे, राइट के लिए भी करोगे समथिंग। तो आप यहाँ पे जाते हो, यहाँ भी आपका यहाँ पे रहेगा, यहाँ पे। सो कुछ हद तक आप देखोगे कि ये लेग गया, ऊपर उठाया, करीब करीब आपका मेंटेन कर दिया, यहाँ गया, फिर ऊपर, फिर यहाँ, फिर यहाँ, फिर यहाँ, यहाँ के बाद आया यहाँ। तो ऑटो की ऑन है तो आपको टेंशन नहीं है, आराम से इसको करते जाओ। यहाँ पे गया, यहाँ पे सेट करो। अगेन आप ये जैसे इसका पैंडल का पोजीशन हो रहा है वही पोजीशन को मेंटेन करना है कंटिन्यू। तो टाइम टेकिंग तो होगी बट आपको करना पड़ेगा ये Animation. तभी आपको Animation में सबसे ज़्यादा स्ट्रगल करने की ज़रूरत पड़ती है। फिर से आप जाओ, कुछ फ्रेम पे गए और ये आ गया यहाँ, फिर दो दो तीन तीन फ्रेम पे ही हमें चेंज करना पड़ रहा है ऐसा। 18 पे जाओ, देन यहाँ पे चला गया इस जगह पे, एंड नेक्स्ट। तो अब जैसे देखोगे इसको अगर आप एक बार चला के देखना चाहते हो इसको ऑफ करके, तो आप देखोगे कि ये, ये पैर ऐसे चलाते जाएंगे। सो टोटल बनाने के बाद हम इसको आपको फाइनल, अब इधर, इधर का भी कर लेता हूँ मैं सेम। तो यहाँ भी हम लोग करेंगे सेम, इससे सेलेक्ट करेंगे। सो आई होप कि ये टेक्निक आपको Easy आपको लगा, और Easy है क्योंकि आप ये मैनुअल कर रहे हो तो कुछ ज़्यादा इसमें ज़रूरत नहीं है दिमाग की, बस आप इसको ध्यान रख करके आप ऐसे सेम की फ्रेम ऐड करते जाओ।
तो इस प्रकार से ऐसे ही हम पूरा कर लेंगे। तो अगर हम 45 फ्रेम, अगर मैं देखता हूँ कि 48 फ्रेम तक हमने जो भी किया तो ये Animation साइकिल चलाते हुए जा रहा है। तो ये आपको जस्ट मैं ये करूँगा कि ये जो भी हमने अभी जो किया है Animation, यही Animation हो जाती है आपका। और इसको फाइनल जब हम कैमरा लगा के रेंडर करेंगे तो आप इसको आउटपुट देखोगे। ओके, तो वीडियो में बस इतना ही आज का। और वीडियो को आप यहाँ तक आपने देखा, अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगला वीडियो में हम मिलते हैं जल्द ही कुछ नए कंसेप्ट के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, good night.